हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टु माई योटूब चैनल फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, एक ऐसे फल के बारे में जो हमें काफी सारी बिमारीों से बचाता है और काफी सारी बिमारीों के लिए इस फल को बहुती जारा फाइदेमन माना जाता है फ्रेंट्स मैं बात कर रही हूँ काफल फल की यहों लोकपर यह पहाडी फल है यहों मध्य हिमालिय छेतरों में पाए जाने वाला सदा बाहर ब्रिक्ष है गर्मी के मौसम में काफल के पेड़ पर स्वादिस्थ फल लगता है जो देखने में सहतूत की तरो लगता है लेकिन यहों सहतू से बहुत अलग है फ्रेंट्स काफल काफल खाने से हमें काफी सारी बीमारियों से निजात मिलती है और काफी सारी बीमारियों में काफल काफल फाइदे मन्द भी होता है तो चलिए फ्रेंट्स जानते हैं कि काफल खाने के क्या फाइदे होते है इसका सबसे पह में गैस और एसिडिटी जैसी बिमारियों में इस फल का उप्योब करने से बहुत ज़्यादा फाइदा मिलता है इसके अलावा एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी डिप्रेशन तत्वों से भरा होने के करण काफल दिमागी रूप से जुड़ी बिमारियों के लिए भी काफी ज पाइरिया, बुखार, टाइफाइट, पेची, सथा फेफरिक ग्रस जैसी बिमारियों के लिए काफी उप्योगी मानी जाती है इसके तने की चाल काफल के फूलों से बना तेल, कान, दर्द और जोडों के दर्दों में इस्तमाल करने में फाइदा मिलता है इसकी पेड की च चाल को सूंगने से सिर्दर्द और जुखाम में आराम मिलता है इसके अरावा फ्रेंट्स, मार्केट में मिलने वाले काफल के तेल से सिर में मालिश करने से भी सिर्दर्द में फाइदा होता है सूर्य की तेजकिर्णों से शरीर पर होने वाली टैनिंग में काफल बेड के पत्वों का पेस्त बना कर लगाने से बहुत जल आराम मिलता है इसके इलावा दात के दर्द में काफल का पत्ता बहुत तरीके से फाइदे मन होता है जैसे कि काफल के पत्तों को चबाने से दात दर्द में बहुत जल्द रहत मिलता है इसी के साथ काफल की तेल को रूई में डुबो कर दर्द वाले दाथ पर लगाने से भी आराम मिलता है ये था काफल से होने वाले फाइदे के बारे में फ्रेंट्स काफल फल को खाने से हाई बलड प्रेशर, कोलेस्टरॉल, घून की कमी इन सारी चीज़ों के लिए काफल काफल बहुत ही जादा लाबदायक होता है तो फ्रेंट्स ये थी इन्फोमेशन काफल खाने के फाइदों के बारे में हमें काफल खाने से तो काफी सारे फाइदे होते ही हैं लेकिन काफल के पेड़ के पते, तने, छाल इन सबी चीज़ों से भी हमें काफी जादा फाइदे होते हैं तो फ्रेंट्स आप लोग भी इस फल का जरूर सेवन कीजिए और इन बड़ी बीमारियों के लिए आप लोग इस पेड़ और इन फलों का जरूर उपयोग में लाईए तो फ्रेंट्स आप लोगों को मेरी ये वीडियो कैसी लगी प्लीज अपने कमेंट्स के थुर मुझे जरूर बताएं और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड्स अपने रिलेटिव के साथ मेरी वीडियो को शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब शिरूर करें